दादा से पूछ रहे हैं अब umesh yadav सवाल, क्या पास में है उनके जवाब? नमस्कार, स्वागत है आपका next9sports में। मैं हूं आपके साथ आपका होस्ट ऋतिक। umesh yadav भारत के तेज गेंदबाज, काफी दिनों से नीली जर्सी में नहीं दिखे, सफेद जर्सी में दिख जाते हैं लेकिन नीली जर्सी में सफेद गेंद के साथ खेलते नहीं दिख रहे। अ, umesh yadav के बारे में बता दूं मैं, पिछले दो सालों में दो हज़ार अठारह, दो हज़ार अठारह और 2019 में उन्होंने महज आठ टेस्ट मुकाबले खेले, एक ओडीआई मैच खेला है। तो अब जो है umesh yadav एक सवाल पूछ रहे हैं bcci से कि क्या करूं मैं, मैं टीम को छोड़ दूं, मैं चला जाऊं टीम से छोड़ के, क्या मुझे मौका मिलेगा या फिर मौका नहीं मिलेगा, मेरे लिए दरवाजे बंद तो नहीं हो गए team india के? इस पर आज बात करेंगे हमारे साथ हमारे सहयोगी पत्रकार अमन जी। क्या team india के दरवाजे बंद हो चुके हैं umesh yadav के लिए सर?
देखिए, बिल्कुल बड़ा ही ये ब- अपने आप में परेशान करने वाला सवाल है, क्योंकि umesh yadav जैसे गेंदबाज जिनको आप मुख्य तिकड़ी में रखते हो, यानी कि अगर उनकी टेस्ट की बात करें तो वहाँ पर आप उनको, अब जिस समय बुमराह की चोट लगी है उसके बाद से अगर देखें तो वहाँ पर आपके पास तीन गेंदबाज जो बहुत ही मजबूत रहे हैं।
टेस्ट में।
इसमें शमी की बात आप कर सकते हैं, इसमें आप ईशांत की बात कर सकते हैं, और इसमें जो तीसरी सबसे मजबूत कड़ी है उसमें नाम आता है umesh yadav का।
हम्म।
उनके आंकड़ों पर अगर गौर करें, बिल्कुल हिटिंग करते हैं, उनके आंकड़ों पर गौर करें तो 2019 में उन्होंने चार टेस्ट मैच खेले, सिर्फ चार टेस्ट मैच खेले हैं, कोई वनडे वहां पर नहीं है।
हिटिंग भी करते हैं वो? बिल्कुल।
और अगर दो साल की बात करें तो महज आठ टेस्ट मैच उन्होंने खेले हैं।
हम्म।
ये अपने आप में दुखदाई है, क्योंकि एक ब-, जो गेंदबाज है वो ज़्यादा क्रिकेट खेलना चाहता है, लेकिन अभी देखिए अगर टेस्ट का औस-, औसत भी देखेंगे तो वहाँ पर कोई बहुत ज़्यादा नज़र नहीं आता, क्योंकि दो साल में सिर्फ आठ टेस्ट मैच खेलने वाले एक गेंदबाज, और बीते साल के अगर आंकड़ों पर गौर करें तो 2019 में उनके नाम तेईस विकेट भी हैं।
हम्म। बिल्कुल।
तो ये बताता है कि, अ, ब-, ब-, क्षमता तो है, मजबूती तो है गेंदबाजी में, लेकिन उनके पास कोई उपाय नहीं है, वो टीम में कैसे बने।
बिल्कुल।
और सिर्फ जो टेस्ट मैच खिलाए जा रहे हैं वो भी लिमिटेड खिलाए जा रहे हैं, क्योंकि दो साल में आठ टेस्ट मैच, ये अपने आप में बहुत सारे सवाल खड़े करता है, क्योंकि जिस टेस्ट में बुमराह नहीं खेलेंगे वहाँ पर उमेश को याद किया जाता है, जिसमें अगर, अ, शमी इंजर्ड हो गए तो उमेश को याद किया जाता है, अगर, अ, रेगुलर, हाँ कहीं ना कहीं दबी हुई से, छुपी हुई से, तो ऐसे में तीस इकतीस साल के गेंदबाज हैं, ये कह रहे हैं कि भाई आखिर मुझे सफ़ेद गेंद से मौका क्यों नहीं दिया जा रहा।
बिल्कुल। यानी खुद की पहचान कहीं ना कहीं घटती जा रही।
सबसे बड़ी बात है पचहत्तर वनडे मैच भी खेले उन्होंने, एक सौ छह विकेट उनके नाम पर दर्ज है, लेकिन फिर भी न जाने क्यों उनको ओडीआई मुकाबले से दूर रखा जा रहा है। दो साल में महज एक मुकाबला खेले हैं वो। ये बताता है कि किस तरह से umesh yadav की जो है उनको नज़रअंदाज किया जा रहा है। और सिर्फ umesh yadav भी नहीं, आपको एक नाम मैं और जहन में याद दिलाना चाहूँगा, अश्विन की बात करना चाहूँगा।
हम्म। बिल्कुल।
अश्विन भी कह रहे हैं कि मैं, मुझे जिस तरह से मौका नहीं दिया जा रहा, ना तो ओडीआई में मौका दिया जा रहा है, ना टेस्ट में मौका दिया जा रहा है, तो अच्छा भाई यही है कि मैं, आ, इंग्लैंड चला जाऊँ, वहाँ पर जा काउंटी वाउंटी खेलूँ। और यही umesh yadav भी कहते हुए नजर आ रहे हैं कि चलिए छोड़ो, क्योंकि अभी मैं अब चार पाँच साल मेरे पास बचे हैं।
हम्म। क्योंकि वो, अ, क्या है कि कह रहे, अ, umesh yadav बेसिकली कह रहे हैं कि मैं अभी इकतीस का हूँ, इकतीस साल का हो चुका हूँ और, अ, मुझे भी मैचेस ज्यादा खेलने हैं।
जी बिल्कुल। देखिए सीमर्स का एक बात ये भी होती है ऋतिक कि आपके पास 35, 34, 35 तक आपके पास एक रिदम होती है, क्योंकि आपको एक दौड़ लगा के जाना पड़ता है, आपकी फिटनेस बहुत मजबूत होनी चाहिए गेंदबाज की।
बिल्कुल।
जो सही मायने में अगर बात करें तो उसके जो चौंतीस पैंतीस साल तक का जो एक एवरेज उम्र है वो जो खेल सकता है कंफर्टेबल चौंतीस पैंतीस साल तक होता है, उस समय तक वो आसानी से खेल सकता है। तो ऐसे में umesh yadav यही कहते हुए नजर आ रहे हैं कि अगर आप मुझे नहीं खिलाओगे तो मुझे अब कहीं और का रुख देखना पड़ेगा, क्योंकि भाई मुझे भी क्रिकेट खेलना है, मुझे भी ज़्यादा मैचेस खेलना है, लेकिन गुंजाइश बहुत कम नजर आती है team india में, क्योंकि अधिकतर तो यहाँ पर टी ट्वेंटी और ओडीआई मुकाबले होते हैं, वहाँ पर मेरा कोई स्थान बनता नहीं है।
बिल्कुल।
टेस्ट में भी आप यदा कदा मौका देते हो, क्योंकि अगर आंकड़ों पर ही गौर करें तो आठ मुकाबले खेलते हैं वो दो साल के अंदर, जो ये बताता है कि किस तरह से कम उनको मौके लगातार दिए जा रहे हैं। लेकिन फिर भी अगर प्रदर्शन पर गौर करें तो प्रदर्शन में कोई खामी नहीं, क्योंकि आपके बीते साल की बात करें तो वहाँ पर आप जो है चार टेस्ट मैच में तेईस विकेट लेते हैं, यानी कि अगर पर मैच की बात करें तो कम से कम छः जो है विकेट पर मैच में आते हैं, तो ये अच्छा प्रदर्शन कहा जाएगा, खराब प्रदर्शन नहीं कहा जाएगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
ऐसे में भी umesh yadav के हिस्से कोई बड़ी कामयाबी नहीं आ रही, यानी टीम में बने रहने का उनका जो लगातार बातें हो रही है वो नहीं हो पा रहा।
जी हाँ। हम्म।
तो ऐसे में कहीं ना कहीं हताश ज़रूर है umesh yadav, क्योंकि वो चाहते हैं खेलना, लेकिन बोर्ड उनको लगातार नज़रअंदाज कर रहा है।
हम्म। जी। umesh yadav के लिए अगर मैं बात करूं, जैसे वो इंग्लैंड जाके कह रहे हैं कि मैं इंग्लैंड चला जाता हूं, मैं वहीं काउंटी मैचेस खेल लूंगा, कम से कम मेरा रिदम तो नहीं टूटेगा, मैं क्रिकेट खेलता तो रहूंगा।
बिल्कुल। जी देखिए, एक गेंदबाज देखिए, दादा की तो खैर भूमिका के ऊपर भी सवाल उठना चाहिए bcci को, क्योंकि लगातार वो हाँ, वो कहते रहे हैं कि प्लेयर्स के साथ में न्याय होगा, लेकिन एक प्लेयर और खासकर एक नहीं मैं दो को भी जोड़ना चाहता हूँ।
क्या क्या उसके लिए दादा परमिशन भी देंगे? क्यों उन्होंने कहा था कि मैं आऊंगा न्याय मिलेगा, क्या न्याय है ये?
अश्विन की बात करना चाहेंगे, वो भी अभी बहुत, सुरेश रैना की बात भी करना चाहेंगे।
बिल्कुल। सुरेश रैना,
ऐसे प्लेयर्स हैं जिनको मौका मिलते रहना चाहिए, लेकिन फिर भी न जाने कौन सी ऐसी वजह है जो इनको मौका नहीं मिल पा रहा। लेकिन हाँ, umesh yadav का अपना तर्क जो है बड़ा ही तर्क संगत भी है, क्योंकि जिस तरह की बीते सीरीज में उन्होंने गेंदबाजी की, खासकर तीनों तिकड़ी ने, खासकर उमेश की बात करें, ईशांत की बात करें, शमी की बात करें, तीनों ने जिस तरह से एकजुट होकर एक साथ मिलकर जो प्रदर्शन किया साउथ अफ्रीका के खिलाफ, आपने देखा होगा वेस्ट इंडीज जो बांग्लादेश के खिलाफ जिस तरह से टेस्ट मैच में उनको हराया, बुरी तरह से मात दी, तो वो बताता है कि तीनों गेंदबाज किस तरह से विकेटों के भूखे हैं और लगातार तहस नहस कर रहे हैं बल्लेबाजी को।
बिल्कुल,
तो ऐसे में ये सवाल उठना लाजमी सी बात है कि आखिर उमेश के हिस्से ज़्यादा मैचेस कब आएंगे, अगर नहीं आएंगे तो क्या मजबूरी में, बेबसी में उनको team india को छोड़ना पड़ेगा, जो मेरे ख्याल से दादा के लिए भी एक बड़ा सवाल हो जाए, क्योंकि वो कहते रहे हैं कि अब किसी खिलाड़ी का अपमान या असम्मान नहीं होगा।
बहुत गलत। बहुत बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ बात करने के लिए। चलिए umesh yadav क्या करेंगे, वापसी कर पाएंगे या नहीं, ये जरूर कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। आप बताइए क्या आप umesh yadav को देखना चाहते हैं वापसी से, क्या दादा के पास होगा उनके सवाल का जवाब? फिलहाल के लिए दीजिए इजाजत, देखते रहिए next9sports।